तो दोस्तों फाइनली आज RAM Setu movie release हो चुकी है सिनेमा घरों में। कैसी है ये मूवी, क्या है खास इस मूवी में और कौन इस मूवी के बारे में गलत बोल रहा है, ये सब क्लियर करेंगे हम इस वीडियो में। तो चलिए शुरू करते हैं। फिल्म की स्टोरी कुछ इस तरह से है। Ramsetu जो है जिसे कुछ बिजनेसमैन अपने पर्पस के लिए तोड़ना चाहते हैं और ये बात पहुंच जाती है कोर्ट तक, और Ramsetu को टूटने से बचाने के लिए कुछ प्रमाण की ज़रूरत पड़ती है, जिसे ढूंढने निकलते हैं हमारे akshay kumar सर पूरी फिल्म में। और वो एडवेंचर देखने के लिए हमें जाना होगा इस मूवी को देखने सिनेमा घरों में। कोई स्पॉइलर नहीं देना चाहूँगा, आप इस मूवी को खुद सिनेमा घरों में जाके एक्सपीरियंस करना। मैं आपको एक छोटा सा रिव्यू और ओपिनियन बताना चाहूँगा अपनी तरफ से। दोस्तों सबसे पहले अगर हम बात करें मूवी मेकिंग की, तो मूवी काफ़ी ज़्यादा अच्छी बनाई गई है। वीएफएक्स भी इसमें अच्छे हैं मूवी के बजट के हिसाब से। अंडर वाटर सीन्स तो काफ़ी अच्छे हैं, छोटे बच्चों से लेकर बड़ी एज के सारी ऑडियंस को ये मूवी अच्छी लगेगी। सीन्स देखने में काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग है और ये एक ऐसी मूवी है जिसमें आपको कोई भी आइटम सॉन्ग या फालतू का ड्रामा नज़र नहीं आएगा। पूरी मूवी Ramsetu के ऊपर बेस्ड है। हमको पूरी मूवी में बहुत कुछ ऐसी बातें जानने को मिलेगी जो हम अब तक नहीं जानते थे Ramsetu के बारे में। आजकल बच्चे इतना नहीं जानते हैं, उन्हें भी Ramsetu और रामायण के बारे में बहुत कुछ जानने को मिलेगा कि जैसे श्री राम जो थे सात हज़ार साल पहले हमारी इस पृथ्वी पर उनके होने के कई सारे प्रमाण आज भी जीवित है, जिसे बस खोजने की ज़रूरत है, जिसमें से एक है हमारा Ramsetu. दोस्तों अगर हम बात करें कैरेक्टर्स की, तो akshay kumar सर इसमें रोल निभा रहे हैं आर्कियोलॉजिस्ट, जिनका रोल काफ़ी अच्छा है। पूरी मूवी में उनका जो लुक है वो उनके रोल को सूट करता है और पूरी मूवी में उनके चेहरे पे आपको एक इंटेंस लुक नज़र आएगा कि वो कितने ज़्यादा परेशान, कितने ज़्यादा डूबे हुए अपनी खोज को ले। दोस्तों इस फिल्म में आपको तीन एक्ट्रेस भी नज़र आएगी, एक है Jacqueline Fernandez, एक है Nushrratt Bharuccha और एक है जेनिफर। दोस्तों इन एक्ट्रेस ने भी अपनी अपनी जगह पर अपने रोल को बखूबी निभाया है। साथ ही साथ इसमें parvesh rana आपको नज़र आएंगे जो कि एक नेगेटिव रोल में है, जो कि एक विलन का काम करेंगे। तो साथ ही आपको देखने को मिलेंगे satyadev, जो कि एक बहुत ही अच्छे कलाकार है। इनका जो रोल है इस मूवी में उसको आप बिल्कुल भी इग्नोर करने की कोशिश मत करना, क्योंकि इनका रोल अपने आप में एक मिस्ट्री है जो आपको फिल्म के एंड में जाके पता चलेगा। तो दोस्तों इस फिल्म में बहुत से ऐसे सीन आएंगे जहां पर आप भावुक भी हो जाओ। दोस्तों बात कर लेते हैं कि कौन इस फिल्म के बारे में नेगेटिविटी फैला रहा है। तो कुछ यूट्यूबर्स ऐसे हैं जिनका और कोई काम नहीं है, उनका धंधा सिर्फ नेगेटिविटी के ऊपर ही चल रहा है। दोस्तों वो इस तरह से फिल्म को एनालाइज करते हैं जैसे कोई केमिस्ट्री का चैप्टर हो या फिजिक्स की थ्योरी हो। दोस्तों ये फिल्म है, इसे फिल्म की तरह लेना चाहिए और किसी भी फैंस की भावना को ठेस ना पहुँचे, इस बात का हमको ध्यान रखना चाहिए। क्योंकि एक फिल्म को हम जब देखने जाते हैं तो हम उस फिल्म को फील करने जाते हैं, सिर्फ उसे देखने नहीं जाते। और वो एक फैन ही समझ सकता है एक फिल्म को किस तरह फील किया जाता है थिएटर में जाके, ना कि उस पर कोई थ्योरी लिखना पड़ती है, ना कोई एनालाइज करना पड़ता है, जैसे बाकी यूट्यूबर्स कर कर बेफालतू का बताते हैं। दोस्तों, एक फिल्म बनाते वक्त काफ़ी चीज़ों का ध्यान रखना पड़ता है कि उस फिल्म में कुछ ऐसा गलत ना निकल जाए या किसी ऑडियंस या किसी भी धर्म के सेंटिमेंट्स हर्ट ना हो, इस बात का ध्यान रखकर उस मूवी को बनाया जाता है। दोस्तों, इसीलिए जब आप ये मूवी देखने जाए तो आप शांत दिमाग से बैठकर इस मूवी को फील करने की कोशिश करिए, आपको ज़रूर समझ में आएगा कि ये फिल्म क्या है। और आखिरी में जब आप क्लाइमेक्स देखेंगे तो डेफिनेटली आपके मुंह से जय श्री राम निकल जाएगा। दोस्तों, इस मूवी का क्लाइमेक्स काफ़ी ज़्यादा अच्छा है और सभी ऑडियंस को बहुत ही पसंद आया है। दोस्तों, अगर आपने ये मूवी देख ली है तो आपको ये मूवी कैसी लगी अपनी राय कमेंट करके ज़रूर बताइए। और आप भी अगर श्री राम के भक्त हैं तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अब तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, bye.